जमीन पर पैर नहीं, हॉस्टले आस्मान पर समंदर की लहरों पर पैरों के निशान हमारी एक जिन्दगी है, एक जुनून है। 2016 है, कानड़ा में एक सिल्वर और एक ब्रॉंज मेडल जीता है। 2017 है, अरब सागर में 36 किलोमीटर तैर कर रचायतिहास, 5 घंटे 42 मिनट में जीत लिया अरब सागर। सारी सफलता है, सब कुछ अपने डिपेंड मन पे किया जाता है। अब इंग्लिश चानल को सतेंद्र की चुनौती। नमस्कार आप देख रहे हैं जीनियोफ़ाब के साथ हूं, मैं रुबिका लियाकर। पाते थे। खुदरत ने भले ही सतेंद्र के पैरों की कमजोरी हमेशा उनको परिशान वो करती रही हो। लेकिन बावजूद इसके सतेंद्र ने अपने जजबे से अपनी इसी कमजोरी से पार पाया। और अब फ्रांस और ब्रिटन के बीच 36 किलो मीटर के इंग्लिश चैनल को जुलाई में पार करने की तैयारी कर रहे हैं। मिल सके आसानी से उसकी खुआहिश किसे है। जिद तो उसकी है जो मुकद्दर में लिखा ही नहीं है। कुछ ऐसी ही करने की जिद ठानी मध्यप्रुदेश के रहने वाले सतेंद्र सिंग लुहिया ने। अपने पैरों पर ना खड़े हो पाने की दिक्कत के बावजूर। सतेंद्र सिंग ने तैराकी की दुनिया में कई रेकॉर्ड कायम किये हैं। और समंदर में 36 किलोमीटर तैर कर इतिहास राच दिया। सतेंद्र ऐसे पहले भारतिय हैं जिनोंने 55 फीसदी दिव्यांग होने के बाद भी ये काम्याभी हासिल की। 36 किलोमीटर की लंबी दूरी सतेंद्र ने 5 घंटे 42 मिनट में ही तैकर दिखाई। हमने ये सोचा था कि अभी तक जो हम सुविंग करते आ रहे तो पूल में जो मेरा पूल है उसमें 100 मीटर 50 मीटर का करते आ रहे थे। तो हमने ये सोचा है कि अच्छा किया जाए कि जिससे एक पेड़ा मिले समाज को और मतलब जीवन में कुछ हासिल करने के लिए एक समाज वे इंसिप्रेशन मिले और हम कुछ समाज को कुछ दे सके हैं। नैशनल चैंपियोंशिप्स में 19 मेडल जीत चुके सतेंद्र अब फ्रांस और बिटेन के बीच 36 किलोमीटर के इंगलिश चानल को जुलाई में पार करने वाले हैं। काम्याबी का ये सफर सतेंद्र के लिए आसान नहीं था। लेकिन जो लोग मंजिल को पाने की चाहत रखते हैं। वो समंदर पर भी पत्थर के पुल बना देते हैं। और इसी जज़बे के साथ सतेंद्र ने अपनी शारिरिक कमजोरी से कभी हार नहीं मानी। दरसल सतेंद्र ने जब इंग्लिश चानल तैर कर पार करने की बाद खेल विभाग से कहीं तो उन्हें ये कहकर टाल दिया गया कि पहले बड़े तालाब में तैर कर दिखाओ। इसी बात को सतेंद्र ने एक चालेंज की तरह लिया और अरब सागर में तैरने का फैसला किया। इसके लिए बाकाइदा सतेंद्र ने नेवी से स्पेशल पॉमिशन भी लिए। वोई अवसर सामने बन जाती है। सतेंद्र का ये होसला काबिले तारीफ है। लेकिन फिलहाल अपने सपने को पूरा करने के लिए सतेंद्र को मदद की जरूरत है। क्योंकि प्रतिभा के धनी सतेंद्र एक गरीब परिवार से तालुक रखते हैं। जो इनकी हसरत ये चाहते हैं कि इंग्लिस चैनल को पार करें। अगर ऐसा होता है तो ये पहले पैरा स्विमर होंगे जो इंग्लिस चैनल को पार करने में कामियाब हो पाएंगे। और अब तक भी मुंबाई के समंदर में तेराकी करने वाले पहले ही पैरा स्विमर हैं। कई सारे पदक अपने नाम पर नाम इन्होंने की हैं। लेकिन इनकी कोशिश यही है। इन्हें उम्मीद है कि दिव्यांगों को बढ़ावा देने के लिए सरकार उनके इस सपने को स पाकार करने में उनकी मदद करती नजर आएगी। कैमरमेंट प्रमोद गरूर के साथ कवता शर्मा, जी मीडिया, मुंबाई। समंदर की लहरों पर पैरों के निशान छोड़ जाएंगे, हम यही दौा और यही उम्मीद करें।